दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबेल में Google Chrome ब्राउजर ओपन कर देना है चले मैं यहां से ओपन कर देता हूँ ओपन करने के पद आपको यहां पर सर्च वार में टाइप करना है नरेगा जैसे आप नरेगा सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरहा का एंटरिफेस सो हो जाएगा आपको यहां पर एक एड का पॉप ओप देखने को मिल जाएगा मैं यहां पर जूम कर देता हूँ और यहां से आपको इसे cross कर देना है यहां से इसे cross कर देना है cross करने के बाद आपको यहां पर थोड़ा और zoom करना है और यहां पर देख लिए उपर यह search का search का option दिखाई दे रहा है यहां पर आपको यहां पर search का option के उपर click कर देना है चले मैं यहा पर click करता हूँ click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface so हो जाएगा आपको यहाँ पर देर सारे option देखने को मिल जाएंगे मैं zoom करके आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले आपको यहाँ पर select करना है job card जॉब कार्ड मैंने सेलेट कर दिया है फिर आपको यहां पर सेलेक्ट करना है इस्टेड आप कौन से स्टेड से हैं फिर आपको यहां पर डिस्टिक्ट सेलेट करना है कि आप कौन से डिस्टिक्ट से हैं यहाँ पर हमें district select कर दो अब यहाँ पर आपको डालना है MS number चले मैं यहाँ पर MS number डाल देता हूँ और MS number डालने के बाद डाल देता हूँ डालने के बाद आपको यहाँ पर go वाले option के उपर क्लिक कर देना है, तो आपके सामने कुछ इस तरह का एंटरफेस सो हो जाएगा यहाँ पर आपको party का पूरा job card नमबर सो करेगा और साथी उसका नाम सो करेगा आपको इसके उपर क्लिक कर देना है, क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपर देख सकते हैं पूरा पार्टी का जॉब कार्ड यहां पर खुलके आज चुका है तो यहां पर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहां पर देख सकते हैं कि पार्टी का भी आविदन हुआ या नहीं उसको भी काम मिला या नहीं सुरी यह थोड़ा बेक चला गया है पार्टी को यहां पर काम मिला है के नहीं तो यहां पर आप देख नोट कर दीजिए एक आट का यह है और यहां पर एक आट से पंदरा आट के बीच में है और यहां पर तेरा दिन का इनको रोजगार मिला है अब रोजगार तो मिल गया लेकिन कौन सी सैड पर मिला है तो यहाँ पर नीचे स्क्रोल डाउन कर देना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक आठ का यहाँ पर यह एक आठ का आविदन है और यहाँ पर यह सैड का नाम सो हो रहा है यहां पर देख सकते हैं यह साइड का नाम सो हो रहा है तो यहां पर इस साइड का नाम सो हो रहा है यानि आपको इस साइड पर कारे करने के लिए जाना है अब यहां पर आप देख सकते हैं कि आपका पैमेंट हुआ कर नहीं यानि जो भी आपने पिछले काम किया है तो उसका payment हुआ कि नहीं तो यहाँ पर आप देख नोट कर लिजी एक साथ दो जार इकिस का बारह दिन का ये कारी क्या था और इसका ये payment यहाँ पर ये सारा payment सो हो रहा है यहाँ पर देख लिजी ये payment हमारा सब कुछ ये पूरे खाते में आ चुका है यानि ये इसका इतना payment मिला है और इसमें इतना इसमें इतना यानि ये payment पुरा clear हो चुका है जो भी आपका payment अगर due रहता है यानि जब भी आपका payment नहीं होता है तो इदर ये जिरू दिकारा इधर ये due payment होगा तो वो इधर सो करेगा लेकिन payment कलियर होने के बार में वो इधर सो करेगा उमिद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा पसंद आया हो तो लाइक वे शेर जरूर करें और साथ ही हमारे dbt technical support को subscribe करना ना भूले दन्यवाद जय है